Article 21 personal protection of life and personal liberty भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन का सबसे बेसिक और सबसे इंपॉर्टेंट राइट है। तो यहाँ से आपके पास क्वेश्चंस तीन से चार बार यूपीएससी भी पूछ चुके हैं। सो हम डिस्कस करेंगे या रिवाइज करेंगे इस वीडियो में आर्टिकल 21। तो सबसे पहले आर्टिकल 21 की एक लाइन आपको बहुत इंपॉर्टेंटली याद रखनी है कि no person shall be deprived of his life और personal liberty except according to procedure established by law. ये लाइन आपको बाय हार्ट याद होनी चाहिए कि no person shall be deprived of his life and personal liberty. Second, Gopalan case 1950 में the Supreme Court had taken a narrow interpretation of article 21। It held that protection under article 21 is available only against arbitrary executive action and not from arbitrary legislative action. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, दो चीजें बोली गई है, एक एग्जीक्यूटिव एक्शन बोला गया आपको, एक लेजिस्लेटिव एक्शन बोला गया है, लेजिस्लेटिव एक्शन। तो सुप्रीम कोर्ट ने बहुत नैरो इंटरप्रिटेशन दी थी आर्टिकल 21 की। इसने बोला था कि प्रोटेक्शन जो आर्टिकल 21 दे रहा है वो एग्जीक्यूटिव एक्शन के अगेंस्ट दे रहा है, लेजिस्लेटिव एक्शन के अगेंस्ट नहीं दे रहा। अगर कोई लेजिस मतलब कि कोई कानून बनेगा और उस कानून में protection of life and liberty hurt हो रहा है तो उसके अगेंस्ट यहाँ पे प्रोटेक्शन नहीं है, ठीक है। तो ये गोपालन केस याद रखना, गोपालन केस, गोपालन केस इसमें बोला था कि only against the arbitrary executive action and not from the arbitrary legislative action. Maneka Gandhi case में एक वाइडर इंटरप्रिटेशन दे दी, क्योंकि 1950 में तो इंडिया इंडिपेंडेंट ही हुआ था, उस टाइम नहीं दी होगी जजेस ने ज़्यादा ब्रॉड, अ, इसकी explanation interpretation. It ruled that the right to life and personal liberty of a person can be deprived by a law provided the procedure prescribed by that law is reasonable. ये ऐसे कह रहा है कि right to life and personal liberty किसी पर्सन की डिप्राइव की जा सकती है कानून के द्वारा, प्रोवाइडेड जो प्रोसीजर है जो उस लॉ में प्रिस्क्राइब किया गया है वो रीजनेबल, फेयर और जस्ट होना चाहिए, ठीक है। It had introduced the American expression due process of law. इसने किसकी बात की? ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, कि जो आपके पास प्रोसीजर है वो रीजनेबल भी होना चाहिए, वो फेयर भी होना चाहिए और वो जस्ट भी होना चाहिए। Right to life also include right to live with human dignity and not mere survival. सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, आप मेंशन करोगे इंटरव्यूज में और अपने आंसर राइटिंग में कि जीने का अधिकार सिर्फ ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ सर्वाइव कर रहे हो, ये डिग्निटी के साथ जीने का अधिकार होते हैं। और आर्टिकल, अ, 21 में मतलब इसका इम्प्लाइड आर्टिकल है कि safeguard related to right to marry.
शादी करने का अधिकार। तो ये आर्टिकल 21 का इम्प्लाइड है, ये ध्यान में रखना। उसका right to privacy is a part of right to life and personal liberty, ये भी इम्प्लाइड राइट है, ये भी यूपीएससी में पूछा जा चुका है। तो आर्टिकल 21 ए की बात करें, article 21 A right to education दे रहे हैं, R T E right to education. It ask the state to provide free and compulsory education to all the children. जितनों की भी 6 से 14 साल तक का कोई भी बच्चा है तो ये उसका फंडामेंटल राइट है फ्री और कंपलसरी एजुकेशन देना। Also included in DPSP article 45, इसे डीपीएसपी में 45 में भी इंक्लूड किया और 51 ए फंडामेंटल ड्यूटीज में भी ऐड ऑन किया हुआ है। तो ये आर्टिकल 21 की एक रिवीजन थी। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लगी।